उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हजार shikshak bharti मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट ने नई लिस्ट बनाने का निर्देश दिया है। कोर्ट के इस फैसले के बाद शिक्षकों को अपनी नौकरी की चिंता है। उन्हें पता ही नहीं कि उनकी नौकरी बचेगी या जाएगी। वहीं दूसरी ओर शिक्षक अभ्यर्थियों ने देर रात लखनऊ में बेसिक शिक्षा निदेशालय के बाहर टॉर्च जलाकर प्रदर्शन किया। वो सरकार से मांग कर रहे हैं कि उन्हें अभी न्याय मिलना चाहिए, क्योंकि डर है ये भर्ती प्रक्रिया फिर से अधर में अटक न जाए। लखनऊ बेसिक शिक्षा निदेशालय के बाहर राज्य के अलग-अलग जिलों के अभ्यर्थी पहुंचे। वो सरकार से नियुक्ति पत्र देने की मांग कर रहे हैं। वो देर रात मोबाइल की लाइट जलाकर और बैनर पोस्टर हाथ में पकड़कर सरकार के खिलाफ खूब नारेबाजी कर रहे हैं। उनका कहना है कि आरक्षण में घोटाला हुआ है और अब वो बिना नियुक्ति पत्र के वहां से नहीं हटेंगे। सरकार उन्हें लिखित रूप से शेड्यूल जारी करे और बताए कि किस तारीख को उनकी काउंसलिंग होगी और किस तारीख को उन्हें नियुक्ति दी जाएगी। इन प्रदर्शनकारियों के धरना प्रदर्शन का वीडियो शेयर कर पूर्व मुख्यमंत्री और सपा मुखिया akhileshyadav ने योगी सरकार को घेरा है। उन्होंने कहा कि उनहत्तर हजार shikshak bharti में ईमानदारी से नियुक्ति के लिए तीन घंटे में कंप्यूटर पूरी सूची तैयार कर सकता है। यूपी की भाजपा सरकार इसके लिए तीन महीने का जो समय मांग रही है वो संदिग्ध है। इससे अभ्यर्थियों में घपले घोटालेबाजी, भाजपा सरकार के खिलाफ ये संदेह पैदा हो रहा है। किसी द्वारा सर्वोच्च न्यायालय में इस मामले को लेकर जाकर कहीं आरक्षण विरोधी भाजपा सरकार इसे अपने बचे हुए कार्यालय के लिए टालना तो नहीं चाहती। भाजपा का सबसे बड़ा संकट ही यही है कि उसका असली चेहरा जनता ने देख लिया है और अब जनता भाजपा की सूरत सीरत पहचान गई है। वहीं इस मामले में यूपी के शिक्षा मंत्री ने कहा कि उनहत्तर हजार shikshak bharti मामले में हाई कोर्ट का जो फैसला आया है उसके बारे में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को अवगत करा दिया गया है। सरकार किसी भी वर्ग के व्यक्ति के भविष्य के साथ कुछ भी गलत नहीं होने देगी। सरकार उनके भविष्य को सुनिश्चित और सुरक्षित करने के लिए काम करेगी। वहीं cmyogi Adityanath ने इस मामले में ट्वीट कर कहा कि उत्तर प्रदेश सरकार का स्पष्ट मत है कि संविधान द्वारा दिए गए आरक्षण की सुविधा का लाभ आरक्षित श्रेणी के अभ्यर्थियों को प्राप्त होगा और किसी भी अभ्यर्थी के साथ अन्याय नहीं होना चाहिए। इसको लेकर विभाग को निर्देश भी दिए गए हैं। उनहत्तर हजार सहायक शिक्षक पदों के लिए निकली इस भर्ती की परीक्षा 6 जनवरी 2019 को हुई। इस भर्ती के लिए अनारक्षित की कट ऑफ 67.11 फीसदी, ओबीसी की कट ऑफ 66.73 फीसदी थी। इस भर्ती के तहत करीब अड़सठ हजार लोगों को नौकरी मिली। लेकिन यहीं से यह सवाल उठा कि उनहत्तर हजार भर्ती में आरक्षण नियमों को लेकर अनदेखी की गई। बेसिक शिक्षा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी का पालन सही से नहीं किया गया है।